साथियों, आज हम इस वीडियो में ये सीखेंगे कि RanKplus App में कोई भी कोर्स या टेस्ट सीरीज परचेज करते हैं तो उसके लिए पेमेंट कैसे कर सकते हैं। ये हमारा RanKplus App का होम डैशबोर्ड है। जैसे ही आप ओपन करेंगे यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार से छः कोर्सेस दिखाई दे रहे हैं। एक lab foundation 2.0, 1.0, Umeed batch, anatomy batch, microbiology batch as well as Lakshya batch. अब आप इनमें से किसी भी इंटरेस्टेड बैच में अपना एनरोलमेंट ले सकते हैं कोर्स परचेज करके। नीचे में टेस्ट सीरीज का ऑप्शन भी हमें दिख रहा है, यहाँ पे टेस्ट लिखा हुआ है तो हम यहाँ पे टेस्ट है तो टेस्ट पर भी क्लिक करके अपना पेमेंट कर सकते हैं। जैसे कोई स्टूडेंट केवल पर्टिकुलर टेस्ट में इंटरेस्टेड है तो यहाँ दो टेस्ट सीरीज दिख रहे हैं, आप जिस टेस्ट सीरीज में हैं उस टेस्ट सीरीज को भी परचेज करके अपना एनरोलमेंट ले सकते हैं। बेटर ये होगा कि यदि आप कोर्स में एनरोलमेंट लेते हैं, जैसे 2.0 और 1.0 टेस्ट सीरीज था, 2.0 कोर्स में अगर एनरोलमेंट लेते हैं तो 2.0 का आपको टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगा कोर्स के साथ फ्री, ठीक है, अलग से उसको नहीं परचेज करना है। अब मैं आपको सिंपल सा बताता हूँ कि दो स्टेप में कैसे पूरी की पूरी पेमेंट आप कंप्लीट कर सकते हो। मैं 2.0 बैच पे क्लिक करता हूँ, नीचे में ऑप्शन दिख रहा है बाय नाउ का, मैं बाय नाउ पे क्लिक करूँगा। जैसे ही मैं बाय नाउ पे क्लिक किया, आगे में ऑप्शन आ गया पे नाउ का, पेज ओपन हो गया। यहाँ पर प्रोमो कोड और रेफरल आईडी देने का ऑप्शन है, बट ये ऑप्शनल है, यहाँ पर लिखा हुआ है ऑप्शनल। आप अगर आपके पास ऐसा कोई भी ऑफर दिया गया है तो प्रोमो कोड डाल सकते हैं, अगर ऑफर नहीं आपको प्रोवाइड किया गया ऐप की तरफ से तो बिना इसको डाले ही आप पेमेंट करेंगे। मैं पे नाउ पे क्लिक करता हूँ, जैसे ही मैं पे नाउ पे क्लिक करूँगा हमारा पेमेंट पेज का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। कुछ बच्चों को पे नाउ के बाद ये डैशबोर्ड ओपन हो नहीं रहा है, स्क्रॉलिंग चल रहा है ओनली। ऐसे बच्चों को मैं बताऊंगा, अगर ऐसा प्रॉब्लम आता है तो आप सिंपल सा RanKplus App से बाहर हो जाइए। बाहर होने के बाद प्ले स्टोर पे जाइए और RanKplus App को सर्च कीजिए। जैसे ही आप सर्च करेंगे सबसे ऊपर में आपको RanKplus App यहाँ दिखेगा। यहाँ पर देखिए RanKplus App का ओपन का ऑप्शन दिख रहा है, किन्हीं किन्हीं में अपडेट का ऑप्शन दिखेगा, आप अपडेट कर लें, वो पेमेंट पेज स्क्रॉलिंग फिनिश हो जाएगा। आपने अपडेट का ऑप्शन नहीं भी दिख रहा है, यहाँ ओपन का ऑप्शन दिख रहा है, तो अब क्या करें? कुछ बच्चों में ऐसा आ रहा है कि ओपन का ऑप्शन है, अपडेट का ऑप्शन भी नहीं है और पेमेंट भी नहीं हो रहा है, पेमेंट पेज पे स्क्रॉलिंग चल रहा है, ये पेज ओपन नहीं हो रहा है। तो सिंपल सा स्टेप है, आपको क्या करना है उसके लिए कोई ज़्यादा खास नहीं, यहाँ पर आप जाएंगे, यहाँ लॉग आउट का ऑप्शन दिया गया है नीचे में, आप लॉग आउट करेंगे और लॉग इन करने के बाद, लॉग आउट करने के बाद फिर से लॉग इन करेंगे। यहाँ पर आपको नीचे में कॉर्नर पे देखिए यहाँ पर दिया गया है लॉग आउट का ऑप्शन, आप लॉग आउट करने के बाद फिर से सेम आईडी से लॉग इन करेंगे। बस लॉग आउट और लॉग इन करना है, आपको पेमेंट पेज ओपन हो जाएगा। ठीक, अब मैं बाय now पे क्लिक करता हूँ। बाय now पे क्लिक करने के बाद पे नाउ पे क्लिक करता हूँ। पे नाउ पे क्लिक करने के बाद हमें ये पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है सर, फ़ोनपे से भी यहाँ पर देखो तीन ऑप्शन दिया गया है, आप फ़ोनपे से भी कर सकते हो, गूगल पे से भी कर सकते हो, पेटीएम से भी कर सकते हो, आप अदर यूपीआई आईडी से भी कर सकते हो। नहीं, अगर आपको कार्ड से करना है तो कार्ड से भी कर सकते हो या नेट बैंकिंग से भी पेमेंट कर सकते हो। जैसे ही मैं कार्ड पे क्लिक करता हूँ, आप देखेंगे ज़रा ध्यान से, जैसे ही मैं कार्ड पे क्लिक करूँगा आपको कार्ड कार्ड डिटेल्स डालने के लिए आ जाएगा। मैं अभी यूपीआई आईडी से यानी कि फ़ोनपे, गूगल पे या पेटीएम से पेमेंट करना आपको बताता हूँ। मैं सिंपल सा यहाँ फ़ोनपे वाले ऑप्शन पे क्लिक किया हूँ। अभी मैं आपको फ़ोनपे से करके दिखा रहा हूँ, आप सेम गूगल पे से या पेटीएम से भी कर सकते हैं। अब जब आप फ़ोनपे में ओपन करेंगे, फ़ोनपे ऐप ओपन करने के बाद वहाँ पर आपको अपने फ़ोनपे यूपीआई आईडी दिख रही होगी। मैं यहाँ अपना फ़ोनपे का यूपीआई आईडी डालता हूँ। जैसे मैं फ़ोनपे पे क्लिक करूँगा, पहले से कुछ नहीं रहेगा, ऐसा ब्लैंक रहेगा। जैसे मैं गूगल पे पे क्लिक करता हूँ, ब्लैंक है ना, फ़ोनपे पे क्लिक करता हूँ, मैं यहाँ अपना फ़ोनपे यूपीआई आईडी डालूंगा। ना, मैंने यूपीआई आईडी डाल दिया। यूपीआई आईडी डालने के बाद नीचे में यहाँ एक ऑप्शन दे रहा है वेरीफाई यूपीआई आईडी। जब तक आप वेरीफाई नहीं करोगे ये पेज पेमेंट करने वाला पेज जो है वो आगे नहीं प्रोसीड होगा। मैं वेरीफाई पे क्लिक करता हूँ, वेरीफाई हो गया, नीचे में RanKplus the learning app लिख कर आ गया। अब यहाँ पर देखो ये भी ब्लू कलर का हो गया, यानी ये पेमेंट हो जाएगा। मैं पे नाउ पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही पे नाउ पे क्लिक करेंगे देखो आपको ये टाइमर स्टार्ट हो जाएगा, 17 मिनट का टाइमर स्टार्ट हो जाएगा। कुछ बच्चे क्या करते हैं कि 17 मिनट वेट करते हैं कि अपने आप पेमेंट होगा, ऐसा नहीं है। यहाँ लिखा हुआ है कि जब ये टाइमर चल रहा है तो स्टेप फर्स्ट आपको क्या करना है, go to your PhonePe app. अब आपको फ़ोनपे ऐप ओपन करना है, वहाँ पेमेंट पेज आएगा, उसको सिलेक्ट करना है और अपना पिन डालना है और पेमेंट कंप्लीट करना है। यानी जैसे ही ये स्क्रीन पे स्टार्ट होगा टाइमर, अब आपको क्या करना है, यहाँ से मिनिमाइज करना है बीच वाले बटन से और फिर आपको फ़ोनपे ऐप ओपन करना है। जैसे ही मैं फ़ोनपे ऐप ओपन करता हूँ, देखो यहाँ पे पे नाउ का ऑप्शन आ गया 5999 का। यहाँ दे रहा है कि RanKplus the learning app से आपको ये लिंक आया हुआ। मैं इस पे नाउ वाले पे क्लिक करूँगा और सिंपल पेमेंट करूँगा। कैसे, मैं पे नाउ पे क्लिक करता हूँ, उसके बाद मुझे पे करने का ऑप्शन आ जाएगा, फिर मैं अपना पिन डालूंगा। अब मैं पिन डालता हूँ अपना, जैसे ही मैं पिन डालूंगा मेरा पेमेंट कंप्लीट हो जाएगा। अब पेमेंट हो रहा है, मेरा पेमेंट कंप्लीट हो गया। जैसे ही पेमेंट कंप्लीट होगा मैं डन कर दूंगा। डन करने के बाद फिर से मैं RanKplus App जो यहाँ पर चल रहा था मैं इसको ओपन कर रहा हूँ। देखो ये थोड़ा देर स्क्रॉलिंग होगा और स्क्रॉलिंग होने के बाद देखो ऑर्डर प्लेस सक्सेसफुली लिख दिया। मैं 2.0 पे क्लिक करता हूँ, यहीं पर देखो जो मुझे बाय नाउ का ऑप्शन आ रहा था वहाँ पर अब व्यू का ऑप्शन आने लगा, देख रहे हो। अब मैं व्यू पे जैसे ही क्लिक करूँगा मुझे सारे क्लासेस जो है वो ओपन हो गया, देखो सब पे लॉक ओपन हो गया। इसी प्रकार से आप सिंपल स्टेप में पेमेंट कर सकते हैं। होप सो आपको पेमेंट की सारी जानकारी इस वीडियो में सक्सेसफुली मिल पाई होगी। फिर भी कुछ कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं।